हाय एवरीवन, क्या ये केक देखकर कोई कह सकता है कि हमने इसे घर पर बिना क्रीम और बिना अंडा ओवन और सिर्फ घर की ही चीज़ों से बनाया है और वो भी तवे पर। तो चलिए इस ब्यूटीफुल केक को बनाना हम शुरू करते हैं। तो सबसे पहले मैंने गैस पर एक तवा रखा है। आप नॉन स्टिक या लोहे का तवा भी यूज़ कर सकते हैं। मैं आज ये लोहे का तवा यूज़ कर रही हूँ क्योंकि नॉन स्टिक तवा जल्दी से ख़राब हो सकता है। तो आपके पास ये पुराना तवा हो तो वो प्रीहीट होने के लिए रख दीजिए। और अब एक बाउल में हम वन थर्ड कप दूध डालेंगे। ये नॉर्मल टेम्परेचर पे दूध है। और इसमें दो बड़ा चम्मच ऑयल डालेंगे। इस ऑयल में कोई भी शार्प स्मेल नहीं होनी चाहिए। इसमें आधा teaspoon vanilla essence, one third cup powder sugar. आप यहाँ पर नॉर्मल शुगर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। सिर्फ शुगर घुल जाने तक हमें इसे विस्क करना है। ये मिक्सचर एक जैसा हो चुका है। अब इस पर एक छलनी रख कर उसमें थ्री फोर्थ कप मैदा डालेंगे, एक कप से थोड़ा सा कम, और एक टीस्पून बेकिंग पाउडर और one third teaspoon baking soda डालेंगे और इसे हम अच्छे से बैटर में छान लेंगे। इसे छानने के बाद इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। आप इसे मिक्स करने के लिए विस्क या फिर चम्मच का इस्तेमाल भी कर सकते हो। ये देखिए कितना अच्छा बैटर बन के रेडी हो चुका है। अब मैं इसे स्पैचुला से एक सार कर रही हूँ और इसमें सबसे लास्ट चीज़ डालेंगे जो कि है आधा टीस्पून लेमन जूस। तो इसे भी हम बैटर में अच्छे से मिला देंगे। और अब मैंने ये चाय बनाने वाला एक पतीला लिया है जिसे कि हम सॉस पैन भी कहते हैं। तो इसमें मैंने तेल लगाकर बटर पेपर रख दिया है। उसमें हम बैटर को डालेंगे और थोड़ा सा टैप करके प्रीहीटेड तवे पर रखेंगे और इस पर कोई भी ऐसा ढक्कन रख देंगे जो इस पर एकदम फिट आता हो। और इसे बेक करेंगे 20 से 25 मिनट के लिए एकदम लो फ्लेम पर। 25 मिनट बाद अब हम इसे चेक करेंगे। लुक एट दिस फ्रेंड्स, कितना अच्छे से बेक हुआ ये। मैंने 20 मिनट पे इसे चेक किया था लेकिन तभी ये अच्छे से नहीं पका हुआ था। तो अब ये अच्छे से पक चुका है। ये देखिए बिल्कुल क्लीन आया है। और अब इसे थोड़ा सा ठंडा होने के बाद हम साइड लूज़ कर कर इसे डिमोल्ड कर लेंगे। आप देख सकते हैं एकदम अच्छा सा कलर आया है इसका। और इसका बटर पेपर भी हटा देंगे। एकदम अच्छा सा केक बन के रेडी हुआ है फ्रेंड्स। तो अब हमें इसे ऊपर से थोड़ा सा पार्ट कट करके साइड से इसे थोड़े से कट लगा रही हूँ और फिर इसे बीच में से काट देंगे। दो लेयर कर रही हूँ मैं इसकी। अब इसकी दो लेयर बन के तो रेडी है। अब हम इसे साइड में रख देंगे और बनाएंगे केक के लिए फ्रॉस्टिंग।
तो इसमें फ्रॉस्टिंग बनाने के लिए एक बोल में हम आधा कप बटर डालेंगे। ये मेरा होममेड बटर है, आप मार्केट वाला भी यूज़ कर सकते हैं। होममेड बटर थोड़ा सा वाइटिश होता है तो इससे वाइट क्रीम बनेगी एकदम। और अगर आप मार्केट वाला बटर लोगे तो थोड़ी सी येलोइश क्रीम बनेगी। तो इसे अच्छे से विस्क करना है हमें, विस्कर से या फिर कांटा वाले चम्मच से। ये देखिए लगातार पाँच मिनट विस्क करने के बाद ये एकदम फ्लफ़ी और वाइटिश हो चुका है। इसे मैं फ्रिज में रख रही हूँ पाँच मिनट के लिए। अभी कढ़ाई में हम वन थर्ड कप शुगर और उसमें टू टेबल स्पून मिल्क ऐड करेंगे और इसे बिल्कुल लो फ्लेम पर मेल्ट होने देंगे। मुझे दूध थोड़ा सा कम लग रहा है तो मैं एक और टेबल स्पून दूध इसमें ऐड कर रही हूँ और लो फ्लेम पर इसे बिल्कुल अच्छे से मेल्ट कर लेना है। ये देखिए शुगर अच्छे से मेल्ट हो चुके हैं तो गैस को बंद कर देंगे और इसे लगातार चलाते हुए हमें ठंडा कर लेना है। याद रखिए इसे लगातार चलाते हुए ही ठंडा कर लेना है। ये देखिए अच्छे से ठंडा हो चुका है। और अब फ्रिज से मैंने ये बटर निकाल लिया है। इसे एक मिनट के लिए और विस्क करेंगे। और जो ये मिक्सचर है हमारा, उसमें मैंने एक चम्मच दूध और डाल के उसकी कंसिस्टेंसी इसे एडजस्ट कर ली है। उसे हमें फ्रिज में बिल्कुल नहीं रखना है इस मिक्सचर को। अब हम इसमें से एक टेबल स्पून मिक्सचर इसमें डाल के इसे विस्क करेंगे। और ऐसे हमें जब तक कि मिक्सचर पूरा ख़त्म नहीं हो जाता तब तक करते रहना है। और एक टेबल स्पून डाल के फिर से विस्क। और थोड़ा सा अब मैं वनीला एसेंस डाल रही हूँ इसमें पूरा मिक्सचर डालने के बाद। ये देखिए बिल्कुल हमारे फ्रॉस्टिंग बन के रेडी हो चुकी है। इस क्रीम को मैंने पाइपिंग बैग में भर दिया है और इसके टिप पर थोड़ा सा कट लगा लिया है। तो एक बोर्ड पर इसे थोड़ी सी क्रीम लगाएंगे और केक की पहली लेयर इसे रख देंगे जो ऊपर की थी। और इसे अच्छे से क्रीम से मतलब एकदम पतली सी लेयर लगाएंगे। और इसे लगाने के बाद ये दूसरी लेयर है जिसे कि मैंने पलट के रख दिया है। और इसे भी हम अच्छे से कवर कर देंगे केक को। बटर क्रीम की एकदम थिन लेयर केक पर लगाई जाती है और व्हिप क्रीम की बहुत मोटी लेयर केक पर लगाते हैं। तो ये देखिए केक अच्छे से कवर कर रही हूँ मैं। और जहाँ पर भी आपको लगे फिर से आप क्रीम लगाकर इसे अच्छे से फिनिशिंग दे सकते हैं। ये देखिए बिल्कुल अच्छे से केक को फिनिशिंग दे दी है मैंने। अब इस बची हुई क्रीम में से दो बड़ा चम्मच क्रीम मैं एक बोल में अलग निकाल रही हूँ और इसमें मैं पिंक फूड कलर ऐड कर रही हूँ। इससे हम फ्लावर्स बनाएंगे केक पर। ये केक, ये कलर अच्छे से मिक्स हो चुका है क्रीम में। और अब मैंने ये देखिए ये एक एक्चुअली एक केटली का ढक्कन है। अगर मेरे पास रोज़ नेल नहीं है, अगर आपके पास है तो आप उसका यूज़ करें। और ये रोज़ वाला नोज़ल ले लिया है मैंने। इस, इसे हम इस ढक्कन पर एक वाइट क्रीम का थोड़ा सा बेस बना लेंगे। और इससे जैसे मैं आपको वीडियो में दिखा रही हूँ वैसे एक एक पेटल बनाते जाएंगे फ्लावर की।
एक के पीछे एक एक के पीछे एक ऐसे हमें पेटल बनानी है। और आपको इसमें ध्यान ये रखना है कि जो बड़ा वाला पार्ट है नोज़ल का, उसे हम नीचे के साइड में और जो एकदम स्मॉल वाला टिप जो है उसे ऊपर की साइड में रखना है। और ये देखिए कितना ब्यूटीफुल सा ये रोज़ हमारा बन के रेडी हो, हो गया है। और अब केक के ऊपर भी थोड़ी सी वाइट क्रीम लगाकर उस उस पर ये हम फ्लावर लगाएंगे सावधानी से। ये देखिए, और इसी तरह एक और मैंने ये फ्लावर लगा दिया है। अब जो ये बची हुई पिंक क्रीम है उसमें मैं दो ड्रॉप ब्लू कलर ऐड कर रही हूँ। इससे ये पर्पल कलर बन जाएगा और इसे मैंने एक पाइपिंग बैग में भर दिया है। आगे थोड़ा सा होल करके और जैसे मैं आपको वीडियो में दिखा रही हूँ उस तरह इसे ड्रॉप्स ड्रॉप्स ऊपर की बॉर्डर में और बिल्कुल वैसे ही नीचे के बॉर्डर में लगा दिया है। और थोड़ी सी जो बची हुई क्रीम थी उसमें आ, मैंने ग्रीन कलर मिलाकर ये पत्तियाँ बनाई है। और आप देख सकते हैं बिना क्रीम के, यानी कि बिना व्हिप्ड क्रीम के एकदम घर के सामान से कितना अच्छा केक बन के रेडी हुआ है हमारा। और इसे थोड़े से शुगर बॉल से मैं डेकोरेट कर रही हूँ। अगर वीडियो आपको थोड़ा सा भी पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा ताकि मैं ऐसे ही वीडियोस आपके साथ शेयर करती रहूँ।